अस्सलाम वालेकुम, मैं आज बनाने जा रही हूँ baingan ki sabji। Okay, ये बड़ा बैंगन मैं लेके हूँ, इसको थोड़ा तेल लगा के रखी हूँ तो भूनने के लिए। ओके, इसके लिए इंग्रेडिएंट्स आपको बता रही हूँ। आधा स्पून ज़ीरा पाउडर, ओके, एक स्पून रेड चिली पाउडर, एक स्पून धनिया पाउडर, ओके, एक स्पून नमक और आधा स्पून हल्दी। ठीक है, आप नमक आपके हिसाब से डाल सकते हो। ठीक है, बघार के लिए राई और तेल। ओके, एक मीडियम बड़ा मीडियम साइज़ का प्याज मैं कट करके रखी हूँ, दो मीडियम साइज़ के टोमेटो, ओके, थोड़ा सा कोरिएंडर लीव, करी लीव थोड़ा, और जिंजर गार्लिक पेस्ट एक स्पून। ओके, चलिए अभी मैं गैस ऑन करके ये बैंगन के रखी हूँ, इसको अच्छे तरह से भून लेना है। ठीक है, अच्छे से भून लेने के बाद इसको हम इसके छिलटे निकाल लेंगे। देखिए इसके छिलटे निकाल सकते हैं आराम से। देखिए अच्छे से छिलटा निकालना है। देखिए मैंने अच्छे से पूरे तरह से छिलटा निकाल दिया। देखिए बैंगन, बैंगन का पूरा छिलटा निकाल दिया भुना हुआ। ओके, अभी हमें नेक्स्ट एक पैन रखेंगे गैस ऑन करके, तो उसमें मैं थोड़ा तेल ऐड कर रही हूँ। जितना आपको चाहिए तेल उतना ऐड कर सकते हो। देखिए मैं तेल डाल रही हूँ। ओके, नेक्स्ट इसमें राई डालेंगे। देखिए राई डाल रही हूँ मैं। ओके, कि राई थोड़े पकने तक थोड़ा ढक के रखेंगे। ओके, नेक्स्ट इसमें डालेंगे करी लीव। देखिए करी लीव डाली हूँ। ओके, नेक्स्ट इसमें जाएगा ऑनियन। ठीक है, ऑनियन को अच्छे डाल रही हूँ मैं। देखिए ऑनियन डाल रही हूँ। ओके, इसको थोड़ा अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देखिए अच्छे से भूनना है इसको, ऑनियन को। ओके, ओके, अच्छे से भूनने के बाद इसमें मैं जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल रही हूँ। इसको भी अच्छे से भून लेंगे, फ्राई कर लेंगे अच्छे से। उसका जो मस जिंजर गार्लिक का जो स्मेल आता है वो कम्प्लीटली चले जाता है अच्छे से भून भूनने से। देखिए देखिए नेक्स्ट टोमेटो मैं डाल रही हूँ।
अच्छा सा टोमेटो मिक्स कर लेना है प्याज के साथ। देखिए अच्छे से भून लेंगे। देखिए अच्छे से भून फ्राई कर लेना है। उसके बाद कोरिएंडर लीव्स डाल रही हूँ। देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने। तो अभी सूखा ड्राई मसाला डाल रही हूँ। ओके, जो ड्राई मसाले को अच्छे से भून लेंगे पूरा मसाला मिक्स होने तक। ओके, मैं ये बैगन को अच्छे से छोटा छोटा कट करके रख ले हूँ, तो उसे मैं अभी ऐड कर रही हूँ। इसी को भी अच्छे से भून लेंगे। तो अच्छा सा मसाला लगना है इसको। ऑलरेडी ये पक चुका है, थोड़ा थोड़ी देर तक हम भून के ओके भून लेंगे। उसके बाद थोड़ा फाइव मिनट्स के लिए इसको ढक के रखेंगे। ठीक है, स्लो फ्लेम में ढक के रखना है क्योंकि मसाला लगने तक। देखिए ये baingan ki sabzi बनकर तैयार है। आपको ये रेसिपी अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ओके, और कमेंट भी कीजिए। Thank you.